तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग 12th class के हिंदी का, जो कि 100 मार्क्स हिंदी है और इसको नॉर्मली मैं हिंदी ही बोलती हूँ, तो 12th class के हिंदी का चैप्टर नंबर 11 पढ़ने वाले हैं, 11वां चैप्टर। मैं आप लोग को बता दूं कि चैप्टर 1 से मैं आप लोग को पढ़ा रही थी, चैप्टर 1 2 3 कर करके और 10 चैप्टर तक पढ़ा दी थी। अगर आप लोग नहीं पढ़े हैं तो ज़रूर पढ़ लीजिएगा। प्लेलिस्ट आप लोग को ढूंढने में दिक्कत हो जाती है तो सिंपली मैं उस प्लेलिस्ट का जो लिंक है ना इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दी हूँ, आप लोग जाकर देख लीजिए। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पर क्लिक करेंगे आप लोग को लिंक मिल जाएगा, वहाँ पर प्लेलिस्ट, जैसे ही प्लेलिस्ट के लिंक पर क्लिक करेंगे सारा वीडियो आप लोग को मिल जाएगा। ऑल चैप्टर का वन बाई वन करके चैप्टर पढ़ाया गया है एकदम आसान वे में और इतना ईजी वे में पढ़ाया गया है कि डायरेक्ट आप लोग के माइंड में चीज़ें फिट हो जाएंगी। तो ज़रूर वन बाई वन करके चैप्टर पढ़ लीजिएगा, चैप्टर 10 तक पढ़ाया जा चुका है। तो आज के इस वीडियो में हम लोग अगले चैप्टर यानी कि चैप्टर नंबर ग्यारह इलेवन चैप्टर को पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है हंसते हुए मेरा अकेलापन। याद रखिएगा चैप्टर का नाम क्या है, हंसते हुए मेरा अकेलापन। अच्छा, जरा इस चैप्टर का अर्थ निकालने की कोशिश कीजिए, थोड़ा लिंक कीजिए। हंसते हुए मेरा अकेलापन चैप्टर का नाम क्यों रखा गया है? देखिए, ये जो चैप्टर है ना, ये एक डायरी है और डायरी तब लिखी जाती है जब इंसान अकेला रहता हो, यानी कि अकेले में डायरी लिखी जाती है। ठीक है, अब आपकी और डायरी लिखना इतना आसान नहीं होता है। डायरी में सभी चीज़ों को आप दिन भर में, आपके साथ जो भी दिन भर में हुआ, जो मुख्य घटनाएं हुई, अच्छा भी काम किए होंगे आप लोग, बुरा भी काम किए होंगे, तो डायरी में दोनों चीज़ें लिखी जाती है। ये नहीं कि सिर्फ अपनी खूबियों को लिख दे, जो अच्छा काम किए वो लिख दे, बुरे काम जो आप गलती किए, किसी को डांट दिए, किसी को बोल दिए, वो भी लिखना ज़रूरी होता है। और इसीलिए डायरी लिखना मुश्किल होता है क्योंकि उसमें सच्चाई लिखना रहता है। ठीक है, तो डायरी में अच्छाई और बुराई जो भी आप दिन भर में आपके साथ हुआ, दिन भर में आप क्या किया किए, वो लिखा जाता है। तो इस चैप्टर का नाम हंसते हुए मेरा अकेलापन इसलिए रखा गया ना क्योंकि इस चैप्टर के जो राइटर है Malyaj जी, क्या नाम है इस चैप्टर के लेखक है Malyaj, क्या नाम है, Malyaj. ठीक है, Malyaj जी का रियल नेम कुछ और है, मैं आप लोगों को बताऊंगी। चैप्टर को पढ़ लेने के बाद Malyaj जी के बारे में जितना भी डिटेल्स है मैं आप लोगों को बता दूंगी। तो इस चैप्टर के जो राइटर है Malyaj जी, ये, ये डायरी लिखते थे। अब ये दिन भर में जो भी अच्छा काम किए, जो भी बुरा काम किए, इनके साथ जो भी होता था वो डायरी में लिखते थे। और अकेला में जब वो शांति से रात को बैठते थे तो डायरी लिखा करते थे। ठीक है, अब उनका जो ज़िंदगी है में खुशी भी होगी, परेशानी भी होगी, मतलब दुख और सुख दोनों होगा, लेकिन उनका ज़िंदगी जो है ना, जैसा भी हो, गम में हो या फिर खुशी में हो, हंसते हुए बीता। इसीलिए इस चैप्टर का नाम क्या रख दिया गया है, हंसते हुए मेरा अकेलापन। मेरा जो अकेलापन है वो हंसते हुए है। अब मेरे लाइफ में हंसी भी है, खुशी भी है, और गम भी है, लेकिन जैसे भी हो मेरा लाइफ जो है ना हंसते हुए बीता है। और इसीलिए इस चैप्टर का टाइटल क्या रख दिया गया है, हंसते हुए मेरा अकेलापन। I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा और ये भी समझ में आ गया, ये भी पता चल गया होगा कि ये जो चैप्टर है ये एक डायरी है, किसके द्वारा लिखा गया है, तो Malyaj जी के द्वारा लिखा गया है। ठीक है, अब देखिए ये जो चैप्टर है इसको बारह खंडों में बांटा गया है, बारह हिस्सों में। अब आप लोग कहेंगे बारह खंडों में, ओ माय गॉड, जी हाँ बारह खंडों में विभाजित किया गया है, बट कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप लोग चैप्टर पढ़ेंगे भी ना, अगर आप लोग के पास बुक होगा तो टफ लगेगा, लेकिन इस चैप्टर को, इतना लंबा चैप्टर जो है इसको शॉर्ट कट करके हर एक एक भी पॉइंट नहीं छूटेगा, सभी चीज़ों को मैं आप लोगों को बता दूंगी और हर एक पॉइंट आप लोग के माइंड में फिट हो जाने वाली है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। जो सबसे पहला खंड है उसमें कौन से दिन की बात की है, तो चौदह जुलाई उन्नीस सौ छप्पन के दिन जो भी हुआ Malyaj जी के साथ वो लिखे हैं डायरी में। देखिए चौदह जुलाई उन्नीस सौ छप्पन के दिन बात की है रानी खेत की। Malyaj जी बोल रहे हैं कि सुबह से ही पेड़ काटे जा रहे हैं। चौदह जुलाई उन्नीस सौ छप्पन के दिन सुबह से ही पेड़ काटे जा रहे थे। क्यों पेड़ काटे जा रहे थे? क्योंकि मिलिट्री की छावनी के लिए, मिलिट्री की छावनी के लिए ईंधन की ज़रूरत थी और उसके बाद से पूरे सीज़न और आगे आने वाले जाड़ों के लिए भी लकड़ी चाहिए थी। ठंडी का सीज़न जो है ना स्टार्ट हो चुका था, तो ठंडी के लिए लकड़ी चाहिए और उसके बाद से उसके आगे आने वाली जाड़ों के लिए यानी अगले सीज़न के लिए भी लकड़ी चाहिए, ईंधन चाहिए। तो इन सभी चीज़ों के लिए पेड़ काटे जा रहे थे। पेड़ में तो हरियाली नहीं थी, मतलब पेड़ उतने हरे नहीं थे, लेकिन उन पेड़ के आसपास जितने भी पेड़ थे ना, उन सभी पेड़ों में हरियाली बहुत ज़्यादा थी और ऐसा लग रहा था कि वो सभी पेड़ अपनी अपनी हरियाली थोड़ा थोड़ा उन पेड़ों में डाल दिए हैं और इसीलिए सभी पेड़ एक गिरोह में बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रहे थे। मतलब उन पेड़ का जो गिरोह था ना, गिरोह की आत्मा एक थी। सभी पेड़ एक साथ थे, भले ही उनमें हरियाली हो या फिर ना हो। कुछ ऐसे पेड़ थे जिनमें बहुत ज़्यादा हरियाली थी, मतलब ज़्यादातर पेड़ ऐसे थे जिनमें हरियाली थी और कुछ ऐसे थे एक दो पेड़ जिनमें हरियाली नहीं थी, मतलब वो हरे नहीं थे, लेकिन ऐसा लग रहा था कि वो अपनी हरियाली उन पेड़ों में डाल दिए हैं। और इस तरह सभी पेड़ों का गिरोह एकदम सुंदर दिखाई दे रहा था और उन गिरोह की जो आत्मा थी वो एक थी, क्योंकि आत्मा की आवाज़ एक थी। वो सभी पेड़ गाते थे तो एक साथ गाते थे, बोलते थे तो एक साथ बोलते थे, हंसते भी थे एक साथ, रोते भी थे एक साथ। इसीलिए उन पेड़ों का जो गिरोह था उनकी आत्मा एक थी। आगे लिखे हैं Malyaj जी कि खूब घना और खूब सफ़ेद कोहरा जो दृष्टि के विस्तार को बीच से ही कच्चे धागे या फिर कच्चे फीते की तरह काट देता है। देखिए यहाँ पर लेखक जो है Malyaj जी, बता दूं आप लोगों को कि इनको पेड़ कटते हुए इनसे देखा नहीं जाता था और इसीलिए बोल रहे हैं कि जब पेड़ काटे जा रहे थे तो मैं देखने की कोशिश कर रहा था, लेकिन ऐसा हुआ कि खूब घना और बहुत ही ज़्यादा सफ़ेद कोहरा जो मेरे दृष्टि के विस्तार को बीच से ही कच्चे फीते की तरह काट दे रहा था। और फिर मैं उन पेड़ को कटते हुए तो नहीं देख पा रहा था, चलो ठीक है, लेकिन उनकी आवाज़ तो मेरी कानों में गूंज रही थी ना। जो कटने की आवाज़ थी, पेड़ों के कटने की आवाज़, वो मेरे दिल पर दस्तक दे रही थी, मेरे कानों में गूंज रही थी। इसे मैं अनसुना कैसे कर सकता हूँ, वो तो सुनाई दे रही थी ना। और इसीलिए मेरे कमरे में अजीब सा माहौल बन गया था। मेरे कम, कमरे के कोने में एक छड़ी रखी हुई थी, वो डगमगा रही थी। मेरे किताब के जो पन्ने हैं वो फड़फड़ा रहे थे। मतलब अजीब सा माहौल, मुझसे मैं अजीब सा घबरा गया था। मुझसे तो पेड़ कटते हुए देखे ही नहीं जाते हैं। इस तरह की जो बात है वो बताने की कोशिश किए हैं। और आगे देखिए, बोल रहे हैं कि जो मौसम है वो ठंडा हो गया था और एक कलाकार के लिए ज़रूरी है कि उसमें आग हो और वह खुद ठंडा हो। बोल रहे हैं लेखक कि एक कलाकार के लिए ज़रूरी है कि उसमें आग हो लेकिन वो खुद ठंडा हो। इस तरह जब पेड़ काटे जा रहे थे तो पेड़ तो काटे जा रहे थे लेकिन मौसम ठंडा था और पेड़ कटने की वजह से मेरे अंदर आग उत्पन्न हो गया था, मेरे अंदर आग लग गई थी, लेकिन मैं खुद ठंडा था। ठीक है, और बोल रहे हैं कि चलो एक कलाकार के लिए ज़रूरी है कि उसमें आग हो और वह खुद ठंडा हो। अब देखिए ना, पोस्ट ऑफिस के सामने बाईं ओर, ध्यान में रखिएगा, पोस्ट ऑफिस के सामने किधर, बाईं ओर ग्यारह अदद देवदार हैं। देवदार मतलब समझते हैं ना, चीड़ के पेड़। ठीक है, तो बोल रहे हैं Malyaj जी कि पोस्ट ऑफिस के सामने बाईं ओर ग्यारह, इलेवन, ग्यारह चैप्टर है और ग्यारह देवदार यानी कि चीड़ के पेड़ हैं। तो बोल रहे हैं कि पोस्ट ऑफिस के सामने बाईं ओर ग्यारह चीड़ के पेड़ हैं। कभी-कभी मैं बोर होता हूँ ना, सोचता हूँ कि ये ग्यारह ही क्यों है, कम दस क्यों नहीं हो गए या फिर बारह क्यों नहीं हो गए, ये ग्यारह ही मतलब क्यों है। और मैं इसी तरह कभी बोर रहता हूँ तो ये तरह तरह के मतलब फालतू सवाल मेरे माइंड में जो है ना आते रहते हैं, जिसका कोई मतलब नहीं है, <laughs> जिसका कोई यूज़ नहीं है। मैं इसी तरह क्वेश्चन अपने माइंड से ही करता हूँ कि ग्यारह ही क्यों है, मतलब दस हो जाना चाहिए, सात होना चाहिए या फिर बारह पंद्रह हो जाना चाहिए, ग्यारह का ही ग्यारह क्यों है, फालतू सवाल। चलिए आगे बोल रहे हैं, आगे लिखे हैं कि किसी चित्रकारी की किताब में रंग सिद्धांत के विषय में पढ़ते हुए मालूम हुआ कि जो शोख और भड़कीले रंग होते हैं ना, वो हमारी संवेदनाओं और उत्तेजनाओं को उभार देते हैं। मतलब जो गाढ़े रंग होते हैं जिन पर हमारा नज़र तुरंत चला जाता है, वो हमारी संवेदनाओं को मतलब उभार देते हैं, एक ऊंचाई, एक बिंदु की, बिंदु की ओर, मतलब ऊंचाई तक लेकर चले जाते हैं। तुरंत हम, हम लोगों का नज़र उस पर पड़ जाता है और हमारी संवेदनाएं जो है ना ऊंचाई तक चली जाती है। लेकिन कुछ ही क्षण में हमारी जो संवेदनाएं हैं धीरे धीरे ढुलती चली जाती है, यानी कि ढलाव की ओर चली जाती है।
तो हमारी संवेदनाएं और उत्तेजनाएं धीरे धीरे अब कम होने लगती है। थोड़ी देर के लिए उन पर हमारा नज़र जाएगा, जो भड़कीले रंग होते हैं वो हमारी संवेदनाओं को उत्पन्न कर देती है, उठा देती है, ऊंचाई तक लेकर चली जाती है, लेकिन फिर ढलाव की ओर जाने लगती है, फिर हमारी संवेदनाएं कम होने लगती है। ठीक है, आगे बात किए हैं, आगे बोले हैं लेखक कि मैं संयत हूँ, यानी कि मैं ठंडा हूँ। अभी जब बाहर निकलूँगा तब खूब घना और सफ़ेद कोहरा मुझसे लिपट जाएगा। चारों तरफ जो है ना सफ़ेद, जो घना और सफ़ेद कोहरा है वो चारों तरफ जो है ना बिखर जाएगा। अभी मैं तो ठंडा हूँ, लेकिन जैसे ही बाहर निकलूँगा जो बहुत ही ज़्यादा घना और सफ़ेद कोहरा है लिपट जाएगा मुझसे, और फिर मेरे अतीत और वर्तमान को जो बीच में ये कच्चे फीते की तरह काट दे रहा था कोहरा, सफ़ेद कोहरा, अब वो वो जो दूरी है वो मिट जाएगी। और फिर मुझे क्या होगा, वो जो पेड़ काटे जा रहे थे फिर मुझे दिखाई देने लगेगा, फिर उनकी आवाज़ सुनाई देने लगेगी और फिर मेरे अंदर अजीब सी बेचैनी होने लगेगी। इसीलिए मैं घर में हूँ, संयत हूँ, ठंडा हूँ। ठीक है, तो यहाँ पर हो गया पहला खंड कंप्लीट। ठीक है, जो पहला चौदह जुलाई उन्नीस सौ छप्पन की बात की है, ये सारी बात किए हैं, डायरी में लिखे हैं Malyaj जी, दिन भर में ये सब उनके साथ हुआ था। अब आगे बढ़ते हैं दूसरे खंड में 18 जून उन्नीस सौ सत्तावन की बात किए हैं। 18 जून उन्नीस सौ सत्तावन के दिन Malyaj जी जो है ना लेखक, वो एक खेत की मेड़ पर बैठे कौवों की कतार देखकर, खेत की मेड़ समझते हैं ना, रास्ता जो पतला, ज़्यादा चौड़ा नहीं होता है, हम लोग का जो रोड होता है वो तो बहुत ज़्यादा चौड़ा होता है, लेकिन एक खेत और दो खेत के बीच बंटवारा करने वाला एक पतला जो रास्ता होता है ना, उसी को कहते हैं हम लोग मेड़। ठीक है, और गांव देहात में उसको मेड़ ही बोला जाता है। ठीक है, तो बोल रहे हैं कि एक खेत की मेड़ पर बैठे कौवों की कतार, उस खेत के मेड़ पर कतार में बैठे हुए कौवों को देखकर बोले, लिख रहे हैं Malyaj जी कि ये सोच रहे थे कि एक खेत की मेड़ पर जो लगातार कौवों की कतार थी उनको देखकर मैं सोच रहा था कि उम्र की फसल पककर तैयार हो गई है, सपनों का सुहाना रंग अब जर्द सा पड़ गया है। किस तरह जो है ना उम्र कट जाती है, हम बच्चे रहते हैं, फिर जवान होते हैं और फिर बूढ़े हो जाते हैं, मतलब उम्र की फसल पककर तैयार हो जाती है और फिर हम अंतिम समय में आ जाते हैं, बूढ़े हो जाते हैं और फिर हमारा जो सपनों का सुहाना रंग जो है वो जर्द पड़ जाता है। हम लोग जवानी में, जवानी का जोश ही अलग रहता है, लेकिन बूढ़ा हो जाने के बाद अब अंतिम समय आ जाता है, अब हम लोग <laughs> अंतिम छोर पर रहते हैं, अब हम लोग मरने वाले रहते हैं। और बोल रहे हैं कि हवाओं में ये कैसी महक है, धरती में ये कैसी चिलक है। मतलब Malyaj जी हमेशा ये परेशानी में ही रहते थे और इनको बीमारी भी हो गई थी टीबी की, वो मैं आप लोग को बताऊंगी Malyaj जी के बारे में, जब पढ़ाऊंगी डिटेल्स तो बताऊंगी। तो ये सारा चीज़ जो है ना, इनको हमेशा अंदर इनके दिल में शंका रहता था कि अब कोई परेशानी, अब कोई, अब कौन सी मुसीबत आ गई, ये हमेशा शंका में ही रहते थे, ये इनके अंदर बहुत ज़्यादा डर रहता था। तो ये सारी चीज़ बोल रहे हैं कि हवाओं में एक कैसी महक है, धरती में एक कैसी चिलक है, ठीक है, कैसे हम मतलब किस तरह जब हम बूढ़े हो जाते हैं तो अजीब अजीब सी बातें जवानी की याद आती है, कैसे हम लोग बच्चे फिर जवान हुए फिर बूढ़े हुए, और इस तरह जो है ना उम्र की फसल पककर तैयार हो जाती है, हम लोग मरने के लिए तैयार हो जाते हैं। ठीक, तो ये हो गया दूसरा खंड कंप्लीट। ज़्यादा टफ नहीं है, आप लोग जैसे सोच रहे थे कि बहुत ज़्यादा टफ होगा, बिल्कुल भी नहीं है। बस हर एक एक पॉइंट जो मैं लिख दी हूँ बोर्ड पर वो याद रखना ज़रूरी है आप लोगों के लिए, और जो मैं बोल दे रही हूँ वो भी इम्पॉर्टेंट है। अब देखिए तीसरे खंड में 4 जुलाई उन्नीस सौ बासठ की बात की है, कौसानी की बात। ठीक है, कौसानी की बात किए हैं तीसरे खंड में, 4 जुलाई उन्नीस सौ छप उन्नीस सौ बासठ के दिन की बात है। ये बोल रहे हैं कि आज भी कोई चिट्ठी नहीं है, नहीं आई। लिखे हैं लेखक कि आज भी कोई चिट्ठी नहीं आई, नहीं आई। इसका मतलब लेखक को किसी चिट्ठी का इंतज़ार था उस दिन 4 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को किसी चिट्ठी का इंतज़ार रहता है। और वो लिखते हैं कि आज भी कोई चिट्ठी नहीं आई, तबीयत की तबीयत किस कदर बेजार हो उठी है। Malyaj जी का यानी कि लेखक का तबीयत ख़राब रहता था तो इनकी तबीयत भी बेजार हो उठी थी, और इसलिए लिखे हैं कि तबीयत किस कदर बेजार हो उठी है। दोपहर तक आशा रहती है कि चिट्ठी आएगी, लेकिन भारी भारी से दोपहर भी बीत जाता है, और इस तरह कितने दोपहर बीत गए लेकिन चिट्ठी नहीं आई। लेकिन वो मेरे लिए इतना भी चिट्ठी इम्पॉर्टेंट नहीं है, अगर इम्पॉर्टेंट होती, महत्वपूर्ण होती तो मैं जाकर डाकघर से ही ले लेता, लेकिन फिर भी इंतज़ार करता हूँ कि चिट्ठी आएगी, कब आएगी, कब आएगी। ठीक है, अजब सी बेचैनी मन में होती है, बोल रहे हैं लेखक। मैं आप लोगों को बोल रही हूँ ना, Malyaj जी जो लेखक है ना, इनके अंदर हमेशा शंका, डर बैठा रहता था कि अब कौन सी मुसीबत आने वाली है। ये हमेशा जो है ना तरह तरह की मतलब बातों को सोचते थे, इनके अंदर हमेशा बेचैनी रहती थी। तो वही लिख भी दिए हैं कि अजब सी बेचैनी मन में होती है। ऐसी मनस्थिति में कुछ काम वैसे भी नहीं हो पाता है। बोले हैं कि ऐसी मनस्थिति में जब मन बेचैन रहेगा तो कुछ काम भी नहीं हो पाता है। और कौन सा पहले जब मन अच्छा था तो तीर मार लिए थे पहले, मतलब अभी तो मन बेचैन है, लेकिन पहले मन अच्छा था तो कौन सा तीर मार लिए हैं, ये भी लिखे हैं अपने बारे में। ठीक है, जिस तरह एक अक्षर मान लीजिए स्थिति है, इस स्थिति लिखा है, इसका एक अक्षर मिटा दें तो सारा शब्द पर प्रभाव पड़ता है, समझ में नहीं आएगा कि क्या लिखा है। उसी तरह जो है ना, उसी तरह Malyaj लेखक जी के साथ हुआ था, इनका मन बेचैन था, कहीं ना कहीं ये चिट्ठी उनको नहीं मिल रही थी तो इनको भी घबराहट हो रही थी, शंका में था इनका मन। ठीक है, जिस तरह एक शब्द का एक अक्षर मिटा दिया जाता है तो पूरा शब्द का जो है ना अर्थ ही उलट पुलट हो जाता है, उसी तरह लेखक की ज़िंदगी में ये चिट्ठी नहीं आने की वजह से इनका मन बेचैन था और इनकी ज़िंदगी अब उलट पुलट तो नहीं हो गई थी, लेकिन कहीं ना कहीं ये बेचैन थे। ठीक है, तो यहाँ पर हो जाता है तीसरा खंड कंप्लीट। एक दो तीन, तीन खंड हो गया और बचा हुआ है नाइन यानी कि नौ।
तो चलिए मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और फिर जो नाइन खंड बचा हुआ है उसको एक एक करके लिखकर और बहुत जल्द हम लोग चैप्टर कंप्लीट कर लेते हैं। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, अभी तक शेयर नहीं किए हैं तो जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास, ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। ठीक, तो फटाफट चैप्टर कंप्लीट करते हैं। जो नौ बचा हुआ है मैं बोर्ड पर लिखती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। देखिए फिर से मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ। चौथे खंड में कौसानी की ही बात की गई है, तीसरे खंड में भी कौसानी की और चौथे खंड में भी। देखिए कौसानी में ये किराएदार थे, किसी के घर किराया देकर रहते थे। तो पाँच जुलाई उन्नीस सौ बासठ के दिन की बात की गई है। लिखे हैं लेखक कि कल यहाँ के सूचना केंद्र में एक अधेड़ से व्यक्ति ने आकर्षित किया। कल यहाँ के सूचना केंद्र में, यहाँ का जो सूचना केंद्र है वहाँ पर एक अधेड़ व्यक्ति आया था, यानी कि बहुत ही बूढ़ा व्यक्ति था, अधेड़ कहते हैं बूढ़े व्यक्ति को। तो उसने मुझे आकर्षित कर लिया। हुआ ये कि उस सूचना केंद्र पर मैं और वो अधेड़ व्यक्ति दोनों ही एक समय के लिए जाते थे अखबार, मतलब आप बोल सकते हैं अखबार पढ़ने के लिए, ठीक है। तो जाते थे तो वहाँ पर वो जो अधेड़ व्यक्ति है वो बोल रहा था कि किताब वगैरह छपवाने की बात कर रहा था। तो उसने मुझे आकर्षित किया। फिर मैं उस अधेड़ व्यक्ति से पूछ ही लिया कि आपका परिचय परिचय पूछ लिया। तो अधेड़ व्यक्ति जो है ना वो बताया बलभद्र ठाकुर, यानी कि उस अधेड़ व्यक्ति का नाम क्या था, बलभद्र ठाकुर। लेखक जो है ना उस अधेड़ व्यक्ति से परिचय पूछे कि आपका परिचय, तो वो जो अधेड़ व्यक्ति है वो बोला कि बलभद्र बलभद्र ठाकुर। अजीब व गरीब नाम है, थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा नाम है, कोई दिक्कत नहीं है। तो बलभद्र ठाकुर याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ सकता है यहाँ से भी, ऑब्जेक्टिव कहीं से भी पूछ सकता है, इसीलिए हर एक एक पॉइंट आप लोगों को याद करते चलना है। तो उस अधेड़ व्यक्ति का नाम था बलभद्र ठाकुर। गठा हुआ शरीर था, ठीक है, रंग सांवले से कुछ अधिक, सांवला रंग से थोड़ा और गोरा नहीं, मतलब सांवला <laughs> सांवला रंग जो होता है उसे थोड़ा एक्स्ट्रा बोल सकते हैं, जैसे कि मैं हूँ, मैं बहुत ज़्यादा गोरी थोड़ा ना हूँ, सांवले से थोड़ा सा अधिक। तो उसी तरह वो बूढ़ा व्यक्ति था, लुंगी और जैकेट पहने हुए था। तो बोल रहे हैं लेखक कि मैं उसके नाम से अपरिचित नहीं था, मतलब मैं उसके नाम से परिचित था, क्योंकि शमशेर जी के यहाँ बलभद्र ठाकुर का ही किताब में पढ़ा था। मतलब अचानक ही इनको याद आ गया कि मैं बलभद्र ठाकुर नाम से अपरिचित नहीं था, उनका नाम मैं सुना था, शमशेर जी के यहाँ एक किताब पढ़ा था ना, तो वहाँ पर उनकी किताब को मतलब नाम को पढ़ा था, इसीलिए मैं अधेड़ व्यक्ति के बारे में थोड़ा बहुत मतलब उनका नाम जानता था।
तो हुआ यूँ कि बलभद्र ठाकुर जो है ना वो लेखक को अपना विद्यार्थी समझ बैठे। तो इस तरह बात करने लगे, एक दूसरे से बात होने लगी। लेखक जो है ना बलभद्र ठाकुर की बात सुनते रहे। बलभद्र ठाकुर अब अपने बारे में बताने लगे कि उनकी किताब छपी तो कौन से बड़े ओहदेदार ने किस तरह तारीफ़ की, किसको कितना उनकी किताब अच्छी लगी, मतलब इस तरह बातें करने लगे। और इस तरह बातें करते करते बलभद्र ठाकुर के चेहरे पर इस तरह सी मतलब मुस्कान छा गई थी ना कि जिसका कोई आप बोल सकते हैं हिसाब नहीं। मतलब बात करते जाओ और जब बात किया जाता है तभी तो आदमी अपने आप को थोड़ा हल्का फील करता है। तो ये बात करते करते बलभद्र ठाकुर बहुत ज़्यादा खुशी में, मतलब बहुत ज़्यादा खुश था, बात मतलब खुशी उसके बातों से झलक रही थी। तो ये सारी बात थी। बात करते करते शाम के सात बज गए। सात बज रहे थे तो लेखक को भूख भी लगा था, इनको खाना भी पकाना था क्योंकि ये किराए पर रहते थे ना, तो खाना भी बनाना था। तो फिर ये विदा ले लिए, बलभद्र ठाकुर से बोले कि अब चलते हैं घर, बहुत ज़्यादा अब हमको खाना भी बनाना है, भूख भी लगी है, तो हम लोग चलते हैं, शाम के सात बज गए हैं। तो विदा लेकर ये घर पर आए। घर पर डेढ़ घंटे डेढ़ घंटे नेगी परिवार के साथ बिताया। मतलब नेगी परिवार के साथ बिताया का मतलब क्या, जिस घर में वो किराए पर रहते थे ना, जो किराए लेता है यानी कि उस घर का जो मालिक है उसके परिवार के साथ ये घंटे डेढ़ घंटे बिताए थे। उस घर की जो बूढ़ी माँ थी, जो कि कामकाजी एक महिला थी, कामकाज में लगी रहती थी, उनका स्केच बनाया। देखिए इससे पता क्या चल रहा है कि Malyaj जी यानी कि लेखक जो है ना वो एक वो एक चित्रकार भी हैं, स्केच वगैरह चित्र वगैरह भी बनाते हैं। और अभी हम लोग पढ़े ना कि एक कलाकारी कलाकारी की पुस्तक वो पढ़े थे जिसमें वो बताए थे भड़कीले रंग से क्या होता है, भड़कीले रंग जो है ना हमें हमारी उत्तेजनाओं और संवेदनाओं को उभारती है। तो इससे पता चल रहा है कि लेखक जो है वो चित्रकारी भी, वो कलाकार भी हैं, स्केच बनाते हैं वगैरह। तो वो घर की जो बूढ़ी माँ थी, नेगी परिवार की बूढ़ी माँ, उनका स्केच बनाकर उनको दे दिया। उसके बाद से उनके मकान का रंगीन स्केच बनाया। लेखक जो है ना उनके मकान का एक रंगीन स्केच बनाया था जो जगत सिंह की भाभी ने मांग लिया। तो लेखक जो है ना उस मकान का स्केच, जो रंगीन स्केच था, उनको दे दिए। आगे देखिए लिख रहे हैं कि मैं रेडियो से गाने सुनता रहा, स्केच तो मांगने पर दे दिया, फिर मैं रेडियो से गाने सुनता रहा और और उधर चाय पानी का प्रबंध होने लगा। घर में जितने भी परिवार के लोग थे मैं उन्हीं के साथ था और इधर मैं रेडियो से गाने सुन रहा था और चाय पानी का प्रबंध होने लगा। मेहमान नवाजी का भाव बहुत अच्छा लगा मुझे देखकर। मैं उस घर का किराएदार तो था लेकिन एक मेहमान भी था और मेहमान नवाजी में कोई भी कमी नहीं थी। और सही बात है, कोई भी मेहमान आपके घर आए तो मेहमान नवाजी में कोई भी कमी नहीं रखनी चाहिए, ठीक है। मेहमान को हमेशा चाय पानी पूछते रहना चाहिए। बहुत सारे लोग होते हैं कि घर पर कोई आ, कौन आया, कौन मेहमान आया, कौन नहीं आया, चाय वगैरह चाय पानी नहीं पूछते हैं, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए, ठीक है। भाई भाई हैं, अगर बंटवारा हो गए हैं तो कितना भी बंटवारा क्यों ना हो, चाय पानी खाना पीना लगा रहना चाहिए। बहुत सारे मतलब इस तरह का एग्जाम्पल मैं देखी हूँ, इस तरह की घटना देखी हूँ।
देखिए कभी कभी ऐसा होता है ना, दो भाइयों में बंटवारा हो गया, ठीक है, तो दोनों भाई मतलब ऐसे रहते हैं कि जैसे कि चलो खाना पीना रहेगा, चाय पानी वगैरह होती रहेगी। पहला भाई है दूसरे से बोलता है कभी भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत होगी ना मुझे याद करना, कभी भी पैसे की भी ज़रूरत होगी, मतलब भले ही हम लोग का बंटवारा हो गया है लेकिन भाईचारगी रहेगी, ठीक है। इस तरह दो भाइयों के बीच बातचीत होती है। बोलता है भाई कि कभी भी किसी भी चीज़ की ज़रूरत होगी, पैसे की ज़रूरत होगी तो तुम हमसे मांग लेना, लेकिन जब ज़रूरत आती है ना एक भाई को, जब मान लीजिए पचास हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ गई, मतलब किसी भी चीज़ में किसी का तबीयत ख़राब हो गया या फिर कहीं एक्सीडेंट वगैरह हो गया, तो मतलब पचास हज़ार रुपये की ज़रूरत पड़ गई, तब वो भाई अपने दूसरे भाई के पास जाता है पचास हज़ार रुपये की मांग करने के लिए, मांगने के लिए पैसा कि पचास हज़ार रुपये की तुरंत हमें ज़रूरत है दे दीजिए। तो उस वक्त अब ज़रूरी नहीं कि पचासी हज़ार, वो सौ रुपये भी हो सकता है, पाँच सौ, हज़ार, पाँच हज़ार भी हो सकता है। तो जब जाता है मांगने के लिए कि पैसे की ज़रूरत आन पड़ी आप हमको दे दीजिए, तो उस वक्त उसी का भाई पता है क्या बोलता है, ओह मतलब अगर आप पाँच मिनट पहले आए रहते ना तो मैं आपको पैसा दे देता, पाँच मिनट पहले ही मतलब मेरा पैसा जो है ना इस चीज़ में खर्च हो गया। अब किसी भी चीज़ में कोई भी बहाना कर सकता है कि ज़मीन खरीद रहा था उसमें खर्च हो गया, फिर बोलता है कि ओहो अगर पाँच मिनट पहले आए रहते ना तो मैं आपको दे देता, लेकिन पाँच मिनट पहले ही इस चीज़ में मैं खर्च कर दिया। इस तरह बहाना बना देता है। मतलब बहुत सभी भाइयों की बात नहीं कर रही हूँ मैं, कभी-कभी इस तरह का सिचुएशन जो है ना आता है और नहीं देने का जब मन रहता है ना तो कोई कोई बहाना बना दिया जाता है। मैं सभी की बात नहीं कर रही हूँ, किसी किसी की बात कर रही हूँ। तो इस तरह होता है, ये सच्चाई है। तो चाहे कुछ भी हो, मेहमान नवाजी रहनी चाहिए, दो भाइयों के बीच बंटवारा हो या फिर दो परिवार, कितना भी, मतलब अगर आपके पास आपके घर में मेहमान आए हैं तो, तो चाय पानी पूछना चाहिए, ये ज़रूरी होता है। मेहमान नवाजी करनी चाहिए, रिस्पेक्ट देना चाहिए। तो वही जो है ना मेहमान नवाजी देखकर लेखक जो है ना बहुत ज़्यादा खुश हुए, उनको अच्छा लगा और वो सोच रहे थे कि चलो मेहमान नवाजी तो, तो मैं बहुत ज़्यादा खुश हुआ, लेकिन दुख इस बात का है कि मैं इस परिवार से पहले क्यों नहीं मिला, पहले मिल गया रहता तो और भी ज़्यादा इस परिवार से मैं घुल मिल जाता। तो देखिए ये मेहमान होने के बावजूद भी मतलब परिवार से कितना लगाव है, सिर्फ क्यों? क्योंकि उस घर के लोग लेखक के साथ इतना अच्छा बर्ताव किए हैं, मेहमान नवाजी की है, इसीलिए लेखक को भी उन परिवार से लगाव है। अगर लेखक की मेहमान नवाजी नहीं की ये रहते घर के लोग, तो क्या लेखक इतना लगाव रखते? तो सोचिए यही होता है मेहमान नवाजी करने से। तो वही बोल रहे हैं कि काश मैं और पहले ही परिवार से मिल गया रहता, घुल मिल जाता, अब तो मैं परसों चला ही जाऊंगा। ठीक है, आगे लिखे हैं कि यहाँ पर स्कूल के दो अध्यापकों यानी कि टीचर्स से परिचय हुआ। सीधे साधे तरल जिनमें अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दिख जाए, मतलब वो टीचर्स, वो अध्यापक ऐसे थे कि एकदम सीधे साधे तरल थे जिनमें अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दिख जाया करती थी। बुराइयाँ नहीं बोलिए तो ठीक है, आप अगर कमज़ोरियाँ बोले तो अच्छा है, बुराइयाँ ना बोलकर अगर कमज़ोरियाँ बोला जाए तब ठीक है, क्योंकि किसी भी इंसान को डायरेक्ट ये बोल दिया जाए ना कि तुम्हारे अंदर ये बुराई है तो वो इंसान डीमोटिवेट हो जाता है। बुराई ना बोलकर अगर कमज़ोरी बोला जाए कि ये तुम्हारे में ये कमज़ोरी है, इसको ठीक कर लो, तो वो इंसान मोटिवेट भी हो जाएगा और उस उसके अंदर जो कमज़ोरी है, जो भी गलत मतलब वो काम कर रहा है या फिर जो भी गलती किया है उसको ठीक कर सकता है। लेकिन डायरेक्ट ये बोला जाए कि तुम्हारे में ये बुराई है तो डीमोटिवेट हो जाएगा। तो वही बोल रहे हैं कि दो टीचर्स हैं, वो एकदम सीधे साधे तरल है, पानी की तरह है, जिनमें अच्छाइयाँ और बुराइयाँ दिख जाए, बुराइयाँ ना कहकर अगर कमज़ोरी बोला जाए तो ठीक है। ठीक है, आगे देखिए, अधिक बलबूते वाले आदमी नहीं रहे। बोल रहे हैं आगे Malyaj जी, लेखक बोल रहे हैं कि मैं अधिक बलबूते वाला आदमी अब नहीं रहा, अतः किसी बड़े पैमा बड़े सपने के भंग होने का दर्द नहीं। बहुत बलबूते वाला आदमी, मैं बहुत ज़्यादा बलवान आदमी अब नहीं रहा, इसीलिए किसी बड़े सपने के भंग होने, बड़े सपने टूट जाने का दर्द मुझे नहीं। सब कुछ यूं ही चल रहा है, जिस तरह चल रहा है उस तरह चल रहा है। अगर कुछ हो जाता है, क्योंकि लाइफ में बहुत ज़्यादा परेशानियां मैं देखा हूँ और बहुत सारी परेशानियों से फेस किया हूँ, और जिस तरह लाइफ ज़िंदगी चल रही है चलने दो, बहुत कट गई है ज़िंदगी, बाकी भी कट जाएंगी, जैसे चल रहा है उसी तरह चलने दो। पाँच जुलाई उन्नीस सौ बासठ के दिन की ये बात लिखे हैं लेखक। ठीक है, चौथा खंड कंप्लीट हो गया। अब आते हैं पाँचवें खंड में। आठ जुलाई उन्नीस सौ बासठ की बात किए हैं। ये पाँच जुलाई का था, ये आठ जुलाई उन्नीस सौ बासठ, ये भी कौसानी की ही बात है। बोल रहे हैं कि कल शाम से एक बहुत प्यारी सी गंध हवा में उड़कर मेरे बारजे तक आती है। यानी कि कल शाम से एक बहुत ही प्यारी सी गंध हवा में उड़कर मेरे बारजे यानी कि दरवाजे तक आती है। मतलब इतनी कोमल और मिठास भरी हुई वो हवाएं कि अपने आप ही आँख की जो पलकें हैं ना, कुछ क्षण के लिए, कुछ समय के लिए बंद हो जाए और सिर्फ इन हवाओं के सुगंध का मतलब आनंद उठाया जाए। मतलब इतनी खूबसूरत, इतनी मनमोहक, इतनी सुगंध भरी, इतनी कोमल, इतनी मिठास भरी हवा कि कुछ क्षण के लिए आपकी आंखें बंद हो जाएंगी और सिर्फ आप उन हवाओं के सुगंध को ही अनुभव करेंगे। ठीक, तो ये हो गया पांचवा खंड कंप्लीट, पाँच तक हो गया। अब आगे जो भी खंड बचा हुआ है और कितना, और सात बचा हुआ है, जी हाँ सात बचा हुआ है। तो फिर मैं बोर्ड को मिटाती हूँ और आगे के खंड को लिखती हूँ और एक एक करके बहुत जल्द हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। बस आप लोग बने रहिए और बताते रहिए कि चीज़ें समझ में आ रही है कि नहीं। वीडियो को शेयर कर दीजिए, बीच में मैं आप लोग को याद भी दिला दे रही हूँ, अगर शेयर नहीं किए तो फटाफट शेयर कर दें। चलिए यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग आगे समझते हैं। फिर से मैं बोर्ड पर लंबा चौड़ा लिख दी, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। खंड नंबर सिक्स है, दिल्ली की बात हो रही है, तीस अगस्त उन्नीस सौ छिहत्तर के दिन क्या हुआ लिखे हैं लेखक। बोल रहे हैं कि सेब बेचती हुई लड़की, उसकी कलाइयों में इतनी जोर न था कि वह चाकू से सेब की एक फांक काटकर ग्राहक को चखाती। सेब बेचती हुई लड़की का जिक्र किए हैं छठवें खंड में 30 अगस्त 1976 के दिन सेब बेचती हुई लड़की को देखें। वो जब लड़की सेब बेच रही थी ना, तो उसकी कलाइयों में इतना जोर ना था, इतनी ताकत ना थी कि वह चाकू से सेब की एक फांक को काट कर अपने ग्राहक को चखा सके। लेखक जाते हैं और बोलते हैं उस लड़की से, सेब मीठे हैं कि नहीं, ज़रा चख चखा कर दिखाओ। बोलती है लड़की कि सेब तो मीठे हैं, और उसको काटती है, अपनी कलाइयों से काटने की कोशिश करती है सेब की एक फांक को, लेकिन तीन चार बार कोशिश करने के बावजूद भी उससे सेब का एक फांक नहीं कट पाता है। मतलब लास्ट में जब उससे सेब नहीं कटा ना, तो सेब और चाकू को लेखक के हाथ में थमा दी और बोली कि ये लो, काट लो और खुद चख लो, सेब तो मीठे ही हैं। लेखक जो है ना, उनको पता था कि सेब मीठे हैं। सेब के रंग को देखकर और उसकी खुशबू को सूंघ कर उनको पता चल गया था कि सेब मीठा है। लेकिन वो उस लड़की के हौसले को देख रहे थे, उसके जज्बे को देख रहे थे। सात आठ साल की थी वो, नया नया दुकान खुला था उसका, नए दुकान में बैठकर उसको अपने आप पर इतना भरोसा था कि वो जानती थी कि सेब मीठे हैं और इसीलिए वो डील कर रही थी अपने ग्राहक से कि ये लो, चख लो, मीठे हैं सेब, खा लो, चख कर देख लो, नहीं विश्वास हो रहा है तो, और वो दे दी। तो इस तरह जो है ना, वो आठ सात आठ साल की लड़की के अंदर वो हौसला, वो जज्बा दिखाई दिया। और जिस तरह हर इंसान के अंदर ये ललच होती है कि हमारा सामान ज़्यादा से ज़्यादा बिक जाए, अगर मैं किसी चीज़ का दुकान खोलूँ तो मैं चाहूँगी ना कि मेरा ज़्यादा बिक्री हो, जितना भी आज के अभी आज के दिन जितना बेचना था वो सारा सामान बिक जाए। तो उसी तरह जितना सेब वो टोकरी में लेकर बैठी हुई थी ना, वो सभी सेब की तरफ देख रही थी ललचाई आंखों से कि काश जल्दी जल्दी ये बिक जाता आज, और फिर आज का दिन का जो कोटा है वो पूरा हो जाता। तो इस तरह छठे खंड में उस सेब बेचती हुई लड़की के बारे में जिक्र किए हैं। अब आगे बढ़ते हैं सातवें खंड में। 10 मई 1976 के दिन की बात है। इसमें बोल रहे हैं लेखक कि आदमी यथार्थ को जीता ही नहीं, यथार्थ को रचता भी है। मतलब आदमी सच्चाई को जीता ही नहीं, सच्चाई को रचता भी है। देखिए, रचा हुआ यथार्थ भोगे हुए यथार्थ से अलग है, यानी कि जो भोगा हुआ यथार्थ होता है, यानी कि जो हमें यथार्थ मिला होता है, अभी जो मुझे यथार्थ मिला है ये अपने माता पिता से मिला है, यानी कि माता पिता से ही मुझे यथार्थ मिला है, मुझे ज़िंदगी मिली है। और फिर हमारे माता पिता को उनके माता पिता से, उनके माता पिता को उनके माता पिता से, है ना। तो ये जो भोगा हुआ यथार्थ होता है ना, ये रचे हुए यथार्थ से अलग होता है। यानी कि हमारे माता पिता ने तो हमको यथार्थ दे दिया, ज़िंदगी दे दी, लेकिन अब मैं अपनी ज़िंदगी में क्या करूँगी, मेरा लक्ष्य क्या है, मैं अपने ज़िंदगी को कैसे रचूंगी, ये मुझ पर डिपेंड करता है। यानी कि रचा हुआ यथार्थ जो है वो भोगे हुए यथार्थ से अलग है। और इंसान को यथार्थ को जीना ही नहीं बल्कि रचना भी पड़ता है। अभी मैं जी रही हूँ, हमारे माता पिता से जो ज़िंदगी मिली है, जो यथार्थ मिला है, उसको जी भी रही हूँ, अपनी ज़िंदगी को रच भी रही हूँ, दोनों कर रही हूँ और इंसान को दोनों करना भी चाहिए। रचने और भोगने का रिश्ता द्वंद्वात्मक रिश्ता है, यानी कि ये जो रचने और भोगने का रिश्ता है ना, एक साथ चलता है। अगर हमें यथार्थ नहीं मिलता तो हम अपनी यथार्थ को रचते भी नहीं, और अगर हम नहीं रचते हैं तो फिर हमारी ज़िंदगी तो झंड ही है। ठीक है, तो दोनों साथ में चलने वाली एक प्रक्रिया है, आप बोल सकते हैं, दोनों का रिश्ता द्वंद्वात्मक रिश्ता होता है। ठीक, तो ये सातवें खंड में बात किए हैं लेखक, I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आठवें खंड में बात कर रहे हैं ग्यारह जून उन्नीस सौ अठहत्तर के दिन की। लिखे हैं कि मेरे भीतर इन दिनों कितने शब्द पड़े हैं या अर्थ पता नहीं। ये अपने आप से लेखक सवाल पूछ रहे हैं कि मेरे भीतर इन दिनों कितने शब्द पड़े हैं या अर्थ पता नहीं, क्योंकि जब मैं लिखता हूँ ना तो कभी-कभी शब्द अधिक पड़ जाते हैं तो अर्थ कम, और कभी अर्थ कम पड़ जाते हैं तो शब्द अधिक। मतलब लेखन जो है ना, डायरी लेखन हो या फिर कुछ भी, लेखन में तटस्थ ज़रूरी है। और मैं कभी-कभी कविता के मूड में डायरी लिखता हूँ ना, तो शब्द और उसके अर्थ के बीच की दूरी का एहसास उसके माप के अनुसार निर्धारित नहीं होता है। मतलब शब्द और अर्थ एक दूसरे से ऐसे घुल मिल जाते हैं, शब्द अर्थ में और अर्थ शब्द में ऐसे ढल जाते हैं कि मानो एक दूसरे को पकड़ते और छोड़ते चले जा रहे हों। अगर शब्द और उसका अर्थ एक दूसरे का हाथ छोड़ दें तो रचना जो है ना, जो लिखा जा रहा है, वो खुले आसमानों की तरह स्वतंत्र हो जाता है, बिजली की एक फूल की तरह खिल उठता है रचना। लेकिन अगर शब्द और उसका अर्थ एक दूसरे का हाथ पकड़ ले, एक दूसरे का हाथ थाम ले, तो फिर वो ज़मीन का छड़ होता है, धरती का छड़। मतलब धरती पर रचना जो है ना, वो पकड़ बना लेती है, जड़ बना लेती है। तो इस तरह जो है ना बात किए हैं आठवें खंड में लेखक कि मेरे भीतर न जाने कितने शब्द पड़े हैं और या फिर अर्थ, ये हमको नहीं पता है। कभी-कभी लिखता हूँ तो अर्थ ही ज़्यादा दिखाई देने लगते हैं और शब्द कम, और कभी-कभी शब्द कम तो अर्थ ज़्यादा। आगे बढ़ते हैं, नौवें खंड में बात की है 20 जून उन्नीस सौ अठहत्तर के दिन की। 20 जून उन्नीस सौ अठहत्तर के दिन लिखे हैं लेखक कि सुरक्षा डायरी में भी नहीं, सुरक्षा अगर कहीं हो सकती है तो बाहर सूरज की रोशनी में, अंधेरे में तो बिल्कुल भी नहीं। अंधेरे अंधेरे में तो सिर्फ छुपा जा सकता है, गलती करके कोई इंसान अंधेरे में ही छुपता है। तो अंधेरे में या फिर डायरी में कहीं पर भी सुरक्षा नहीं है। अगर सुरक्षा है कहीं तो वो है बाहर सूरज की रोशनी में। यानी कि सुरक्षा चुनौतियों को झेलने में है, लड़ने में है, पीसने में है और खटने में है। अगर आप लोग ऐसा सोच रहे हैं कि हमारी ज़िंदगी में परेशानियां जो आ रही हैं, मुसीबतें, चुनौतियां जो आ रही हैं, इनसे बचने के लिए कोई ऐसा जगह मिल जाए कोई ऐसा अंधेरा कमरा या फिर कोई ऐसा जगह जहाँ पर मैं सुरक्षित रहूँ, इन सभी, ये सभी परेशानियाँ हमारी ज़िंदगी में ना आए। तो आप लोग अगर ऐसा सोच रहे हैं ना तो बिल्कुल गलत सोच रहे हैं, क्योंकि परेशानियाँ हर जगह है, मुसीबतें, चुनौतियाँ हर जगह आएंगी और भलाई इसी में है, आप लोग सुरक्षित इसी में हैं कि आप उन परेशानियों से लड़ें, उन मुसीबतों को फेस करें और अपने जीत का परचम लहराएं। सोचिए, परेशानियां हमेशा के लिए थोड़ा ना आती हैं, ज़िंदगी भर के लिए मुसीबतें थोड़ा ना आती हैं, कुछ क्षण के लिए, कुछ समय के लिए परेशानियां आती हैं। इसीलिए जब भी आप लोगों के ज़िंदगी में परेशानियां आए ना, तो परेशानियों को इतना ज़्यादा परेशान कर दो कि परेशानियां खुद परेशान होकर भाग चली जाएं, क्योंकि कुछ समय के लिए आती हैं परेशानियां और उससे अगर आप लोग लड़ लिए, फेस कर लिए, तो उसके बाद तो अचीवमेंट ही अचीवमेंट है। अभी आप लोगों का 12th class का एग्ज़ाम है, सबसे बड़ा चुनौती। इसके पहले आप लोगों को ढेर सारी परेशानियों से होकर गुजरना पड़ेगा, लेकिन सोचिए ना, अगर इन परेशानियों को फेस कर लेते हैं तो फिर जब आप लोगों का 12th class का रिजल्ट आएगा, आप टॉप ऑफ the best होंगे, तो उससे बड़ी खुशी, उससे बड़ी अचीवमेंट आप लोगों के लिए और क्या हो सकती है। तो हर परेशानी के बाद अचीवमेंट ही होती है। तो इस तरह आप लोगों की ज़िंदगी में जब भी परेशानियाँ आए उससे लड़िए। सूरज की रोशनी में ही सुरक्षित आप लोग रहेंगे, अंधेरे में बिल्कुल भी नहीं। डर कर पीछे नहीं भागना है, कमरे में जाकर बैठ नहीं जाना है, अंधेरे में जाकर छिप कर बैठ नहीं जाना है, परेशानियों से डट कर सामना करना है। यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का नौवां खंड कंप्लीट और बचा हुआ है 3 खंड, 10, 11 और 12। तो चलिए बोर्ड को मिटाती हूँ और 3 खंड को फटाफट कंप्लीट कर लेते हैं। अब समझिए कि लास्ट ही है, तो यहाँ तक फिर से ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब देखिए फिर से मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ 10वां, 11वां और 12वां, 3 बचा हुआ है। 10वें खंड में 9 दिसंबर 1978 की बात लिखे हैं Malyaj जी। बोल रहे हैं कि जो कुछ हूँ, हूँ नहीं, हूँ यहाँ पर डायरेक्ट नहीं रहेगा, जो कुछ मैं लिखता हूँ, यहाँ पर मैं लिखता हूँ, लिखना भूल गई हूँ, मैं लिखता हूँ यहाँ पर रहेगा, ठीक है। तो बोल रहे हैं कि जो कुछ मैं लिखता हूँ वह सब का सब रचना नहीं होती, जितना कुछ मैं भोगता हूँ उन सब में रचना के बीज नहीं होते। क्योंकि मेरे अंदर अगर रचना की कला रहे, लिखने की कला रहे, लेकिन अगर दस्तावेज ही ना रहे तो मेरे अंदर लिखने का गुण, कला होने से कोई फ़ायदा? मतलब दस्तावेज रचना का कच्चा माल है। जिस तरह एक बीज को बोने के लिए मिट्टी की ज़रूरत होती है, अगर मिट्टी ही नहीं रहेगी तो फिर बीज लेकर आप लोग क्या करेंगे? क्या अपने आप बीज से पौधे तैयार हो जाएंगे? जी नहीं, ज़रूरी है कि मिट्टी में उसको बोया जाए। बिल्कुल उसी तरह हमारे अंदर लिखने की कला है, ठीक है, लेकिन लिखने का कोई साधन भी तो होना चाहिए। अगर दस्तावेज़ ही ना रहे तो फिर हमारे अंदर लिखने की कला होने से कोई फ़ायदा?
इसीलिए दस्तावेज रचना का कच्चा माल है। याद रखिएगा, यहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछता है कि रचना का कच्चा माल क्या है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा दस्तावेज। ठीक है, तो यहाँ पर दसवां खंड कंप्लीट हो गया, बस इतना ही बात किए हैं, ज़्यादा लंबा नहीं है, तो ये दसवां खंड कंप्लीट हो गया। अब ग्यारहवें खंड में Malyaj जी बोल रहे हैं कि इधर पता नहीं कितने सालों से मेरे जीवन का केंद्रीय अनुभव लगता है कि डर है, यानी कि मेरे अंदर डर बैठ चुका है, केंद्रीय अनुभव बन चुका है। मैं भीतर से बेतरह डरा हुआ व्यक्ति हूँ। और ये जो डर है ना, इसके कई रूप हैं। लेखक बोल रहे हैं कि मैं कई कारणों की वजह से डरता हूँ। मेरे अंदर कोई बुरी बुरी बीमारियाँ ना हो जाए, इस वजह से डर लगता है। घर में किसी व्यक्ति की अगर तबीयत ख़राब हो जाती है, आप लोग जानते ही हैं जो घर चलाने वाले होते हैं उन पर बहुत ज़्यादा जिम्मेदारी रहती है। तो लेखक बोल रहे हैं कि घर में अगर किसी व्यक्ति की तबीयत ख़राब हो जाती है तो डर लगता है कि कहीं बहुत ख़तरनाक बीमारी ना हो गई हो, नहीं तो इस जगह लेकर जाना पड़ेगा, दूर लेकर जाना पड़ेगा, फिर चिकित्सा की व्यवस्था कैसी होगी। ठीक है, तो ये सारे ये सारा चीज़ सोच कर मुझे डर लगता है और इस डर की वजह से मैं घंटों घंटों तक तनाव में डूबे रहता हूँ, एक पत्ते की तरह कांपते हुए और होठों पर प्रार्थनाएं बुदबुदाते हुए कि कोई बड़ा बीमारी ना हो, प्रार्थनाएं बुदबुदाते हुए ऊपर वाले से मैं दुआ करता हूँ, ऊपर वाले से मैं प्रार्थना करता हूँ कि कोई बड़ा बीमारी ना हो और कब ये संकट के क्षण कट जाए। ठीक है, अगर कोई बाहर चला जाता है व्यक्ति, घर का कोई सदस्य है, बाहर जाता है किसी काम की वजह से और समय पर नहीं लौटता है तो चिंता होती है, तो डर लगता है कि कहीं उसको उसके साथ कुछ हो नहीं गया हो। और ये बात सच है, घर का कोई भी व्यक्ति अगर बाहर जाता है ना तो बहुत ज़्यादा डर लगता है कि उसके साथ कुछ हो ना जाए। और आजकल सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट हो रहा है, तो ये डर बैठे रहता है अंदर। और फ़ोन लगाओ और उसी में फ़ोन स्विच ऑफ बताने लगा तो और भी ज़्यादा अंदर डर बैठ जाता है कि ज़रूर कुछ हुआ है। मतलब जो इधर घड़ी की टिक टिक की आवाज़ और दिल की धड़कन की धक धक की आवाज़, ये सभी जो है ना एक साथ मिलकर दिमाग में जो है ना तनाव उत्पन्न कर देते हैं। जो नसें जो है ना नसें तन जाती हैं डर के वजह से कि कहीं उस व्यक्ति के साथ कुछ हो नहीं गया हो। लेकिन जब वो व्यक्ति वापस लौट कर आ जाता है घर पर सही सलामत, तब जाकर दिल की धड़कनें जो है ना वो कम होती हैं और ये जो नसों का तनाव है दिल की धड़कनों के साथ कम हो जाता है और फिर पहले जैसा जो है ना नॉर्मल बिहेव हो जाता है हम लोगों का। लेकिन ये बात सच है कि सच में अगर कोई बाहर जाता है तो बहुत ज़्यादा डर लगता है कि कहीं उसके साथ कुछ हो नहीं गया हो। बच्चे जो है ना पार्क में खेल रहे होते हैं और अचानक बच्चे दिखाई नहीं देते हैं पार्क में, तो डर उत्पन्न होने लगता है कि आखिर बच्चे गए कहाँ, कहाँ गए बच्चे, ये बार बार सवाल माइंड में हंट करने लगता है। लेकिन जब बच्चे सही सलामत दिखाई देते हैं, वापस लौट आते हैं, तब जाकर संतुष्टि मिलती है, तब जाकर डर धीरे धीरे कम होता है। ठीक है, तो बोल रहे हैं लेखक कि मन इतना कमज़ोर हो गया है ना कि डर आसानी से मन में घुस जाता है।
कभी भी छोटी छोटी बातों को लेकर भी डर पैदा हो जाता है हमारे अंदर, डर आसानी से हमारे मन में घुस जाता है। ये बात ग्यारहवें खंड में किए हैं, लिखे हैं लेखक। ठीक, अब लास्ट जो खंड है बारहवां खंड, बारहवें खंड में तीन मार्च उन्नीस सौ इक्यासी की बात लिखे हैं लेखक। बोल रहे हैं किसी लक्ष्य पार छूटने को कसा हुआ रहता हूँ। मतलब ये ज़िंदगी जो है आदमी कटते पिटते हुए किसी तरह अपनी ज़िंदगी को गुजारता है, समाज के सामने अपने आप को बेहतर दिखाने की कोशिश करता है और किसी तरह चाहता है कि अपने लक्ष्य तक पहुंच सके। तो उसी तरह मैं भी हूँ, कटते पिटते हुए चाहता हूँ किसी लक्ष्य का, किसी लक्ष्य पार छूटने को कसा हुआ रहता हूँ, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने की कोशिश करता हूँ। अभी ज़िंदगी जैसे चल रही है चल रही है, बाकी ज़िंदगी कट गई है, आगे भी कट जाएगी। जो समस्या आ रही है आने दो, झेल लेंगे, देख लेंगे, लेकिन पीछे भागेंगे तो नहीं, डर कर तो भागेंगे नहीं, उससे फेस करेंगे, लड़ेंगे, घिसेंगे, पीटेंगे, लेकिन उस समस्याओं को देखकर थर्रा कर डर कर पीछे मुड़कर भागेंगे नहीं, हम लड़ेंगे। तो ये बात जो है ना बारहवें खंड में लेखक लिखे हैं और इस तरह इंसान को होना भी चाहिए। लक्ष्य सेलेक्ट कर लेने के बाद कि हाँ मुझे इस लक्ष्य तक पहुंच जाना है, उस पर मेहनत करना स्टार्ट कर दीजिए, रिएक्ट करना स्टार्ट कर दीजिए। और बार बार मेहनत करने के बावजूद भी अगर आप लोग रिजेक्ट हो जा रहे हैं, सफल नहीं हो पा रहे हैं, तो धैर्य रखिए ना, ठहरिए, रुक मत जाइए, छोड़ मत दीजिए, फिर से एक नए जुनून के साथ, नए उत्साह के साथ आगे बढ़िए और सोचिए कि मेरे अंदर कौन सी कमी थी जिसकी वजह से मैं असफल हो गया, रिजेक्ट हो गया, और फिर एक नए जुनून, नए उत्साह के साथ आगे बढ़िए, सफलता ज़रूर मिलेगी। क्योंकि मैं आप लोगों को बताई हूँ कि धैर्य रखने वाला धैर्यवान बनता है, समय के साथ बलवान बनता है। रिजल्ट आया तो ठीक, नहीं आया तो खुद को आगे रिएक्ट करने के लिए तैयार रहता है। तो यही फार्मूला आप लोगों को अपनी ज़िंदगी में अपनाना चाहिए। तो ये था बारहवां खंड और I hope आप लोगों को टोटल बारह का बारह खंड समझ में आ गया होगा। यहीं पर हो जाता है आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट, लेकिन अभी पूर्ण रूप से कंप्लीट नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि लेखक के बारे में अभी हम लोग कहाँ पढ़े हैं। चलिए अब हम लोग समझते हैं लेखक के बारे में। जितना भी डिटेल्स आप लोग के बुक में दिया गया है वो सारा डिटेल्स मैं आप लोग को बता देती हूँ, लेकिन सबसे पहले आप लोग यहाँ तक ले लीजिए फटाफट स्क्रीन शॉट। अब चलिए हम लोग समझते हैं लेखक यानी कि Malyaj जी के बारे में सारा डिटेल्स जो आप लोग के बुक में दिया गया है। ठीक है, तो चलिए। हाँ, तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये रहा लेखक का इमेज। Malyaj जी जो लेखक हैं उनका इमेज आप लोग देख सकते हैं। ये आप लोग के बुक में सारा इन्फॉर्मेशन दिया गया है Malyaj जी के बारे में। सबसे पहले तो Malyaj का पूरा नाम जानिए, इनका मूल नेम क्या है, मतलब रियल नेम, वो है भरत जी श्रीवास्तव। देखिए जरा मैं इसको और जूम कर दे रही हूँ, ये रहा मूल नाम लिखा हुआ है, क्या है, भरत जी श्रीवास्तव। तो पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में कि Malyaj जी का रियल नेम यानी कि मूल नाम आप बोल सकते हैं, मूल नाम क्या है, तो ऑप्शन में दिया रहेगा भरत जी श्रीवास्तव, उसको टिक कर देना है। इनका जन्म हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस ईस्वी में, कहाँ पर? तो महुई आजमगढ़ उत्तर प्रदेश में। निधन यानी कि मृत्यु हो गई थी 26 अप्रैल उन्नीस सौ बयासी में। बात कर लेते हैं कि इनके माता पिता का क्या नाम था। तो Malyaj जी के माता का नाम था प्रभावती एवं इनके पिताजी का नाम था त्रिलोकीनाथ वर्मा। शिक्षा की बात कर ले कि ये कहाँ तक पढ़ाई किए थे, तो ये एमए तक पढ़ाई किए थे। एमए किए थे वो इंग्लिश सब्जेक्ट से, अंग्रेजी से वो एमए किए थे इलाहाबाद विश्वविद्यालय उत्तर प्रदेश से। ठीक, आगे बढ़िए। छात्र जीवन में क्षय रोग से ग्रसित हो गए थे ये। ऑपरेशन में एक फेफड़ा काटकर इनका निकालना पड़ा। शेष जीवन जब एक फेफड़ा काटकर निकाल दिया जाएगा तो जो भी एक फेफड़ा से काम चलने वाला जो रहेगा जीवन, आप समझ सकते हैं कि शेष जीवन कितना दुर्बल स्वास्थ्य के साथ बीतेगा। तो वही हुआ इनके साथ भी, बाकी का जो जीवन है, ज़िंदगी इनकी दुर्बल स्वास्थ्य एवं बार बार अस्वस्थता के कारण दवाई के सहारे ये जीते रहे। मतलब बार बार इनका तबीयत खराब हो जाता था। अब एक फेफड़ा जब नहीं रहेगा तो बार बार तबीयत तो खराब होगा, तो दवाई के सहारे ये जीते रहे बाकी की ज़िंदगी। ठीक है, आगे देखिए इनका स्वभाव कैसा था, इनका व्यक्तित्व आप बोल सकते हैं पर्सनालिटी किस टाइप के ये थे। तो ये अंतर्मुखी थे, it means ये इंट्रोवर्ट थे, ज़्यादा बातें नहीं करते थे, अपनी भावनाओं को दूसरों तक पहुंचाते नहीं थे, जाहिर नहीं करते थे, अपने भावनाओं को खुला भावनाओं की खुलासा नहीं करते थे, बहुत कम बोलते थे। उसके साथ साथ ये गंभीर भी थे, एकांत प्रिय भी थे और मितभाषी, मतलब लड़ झगड़ कर बातें नहीं करते थे, मधुर भाषी थे, मतलब अच्छी बातें करते थे। ठीक है, आगे देखिए कि इनका विशिष्ट संपर्क किससे रहा, मतलब इनका लगाव, संबंध, संपर्क किससे रहा। तो यहाँ पर नाम दिया गया है शमशेर बहादुर सिंह, विजय देव नारायण शाही, परिमल जो की संस्था इलाहाबाद से संबंधित है। तो इन सभी लोगों से इनका संपर्क था। आगे बढ़ते हैं, वृत्ति, ये कहाँ कहाँ तक, कहाँ जाकर ये नौकरी किए, कहाँ कहाँ नौकरी किए। तो देखिए कुछ दिनों तक ये केपी कॉलेज इलाहाबाद में प्रधान प्राध्यापन किए थे, मतलब केपी कॉलेज इलाहाबाद में जाकर ये थोड़ा टीचिंग सर्विस किए थे, मतलब एक शिक्षक का रोल अदा किए थे, पढ़ाने का काम किए थे। उन्नीस सौ चौंसठ में कृषि मंत्रालय भारत सरकार की, एक मिनट रुकिए, हाँ उन्नीस सौ चौंसठ में ये तो केपी कॉलेज इलाहाबाद में जाकर शिक्षण सेवाएं दिए, मतलब एक टीचर का काम किए थे, टीचर थे। लेकिन उन्नीस सौ चौंसठ में कृषि मंत्रालय भारत सरकार की अंग्रेजी पत्रिकाओं के संपादक के विभाग में भी ये नौकरी किए थे, ये भी याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, इनका विशेष अभिरुचि था किसमें, इनकी रुचि किसमें थी, ड्राइंग और स्केचिंग में, याद रखना है, ड्राइंग और स्केचिंग। ये ड्राइंग भी करते थे, स्केचिंग, पेंटिंग वगैरह, चित्रकला, संगीत, कला प्रदर्शनी एवं सिनेमा में इनकी गहरी रुचि थी। संपादन देखिए, लहर कविता का विश्कांक उन्नीस सौ साठ में ये इनका संपादन, मतलब इनके द्वारा संपादित किया गया। और शमशेर पुस्तक का सर्वेश्वर दयाल सक्सेना के साथ ये सह संपादन किए थे। तो ये याद रखना है। आगे बढ़ते हैं, कृति मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ देता है। कृति यानी कि इन्होंने क्या क्या लिखा, तो सबसे पहले तो कविता में नाम याद रखिएगा, जख्म पर धूल, ये उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित हुआ था ये कविता। और अपने होने को अप्रकाशित करता हुआ, ये जो कविता है ये उन्नीस सौ अस्सी में प्रकाशित हुआ था। और इनके कुछ आलोचना भी है, ये आलोचना भी लिखे थे, आलोचना भी किए थे। पहला आलोचना का नाम है कविता से साक्षात्कार, ये जो आलोचना है ये उन्नीस सौ उनासी में प्रकाशित हुआ। संवाद और एकालाप ये उन्नीस सौ चौरासी में प्रकाशित हुआ था। रामचंद्र शुक्ल ये उन्नीस सौ सतासी में प्रकाशित हुआ था। ये सब क्या है, ये आलोचना था और ये था आप लोगों का कविता। अब देखिए यहाँ पर सर्जनात्मक गद्य भी दिया है, हंसते हुए मेरा अकेलापन ये उन्नीस सौ बयासी में प्रकाशित हुआ, जो कि आप लोग अभी पढ़ें, हंसते हुए मेरा अकेलापन। डायरी तीन खंड, ये सब क्या है इनका, आप बोल सकते हैं सर्जनात्मक गद्य है और संपादक doctor Namvar Singh.
So finally यहाँ पर हो जाता है आप लोगों का चैप्टर नंबर 11 हंसते हुए मेरा अकेलापन पूर्ण रूप से कंप्लीट। लेखक के बारे में भी समझ गए, चैप्टर भी टोटल समझ ही गए, तो यहाँ पर हो जाता है पूर्ण रूप से चैप्टर कंप्लीट। I hope आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आया होगा। अगर कोई भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट में लिख कर पूछ सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को क्लियर कर दूंगी वो सारा कंफ्यूजन। बाकी मैं आप लोग को जो कुछ भी समझाई समझ में आया है, तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट में लिख कर बताएं कि हाँ चीज़ें बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ चुकी हैं, ठीक है। और उसके बाद से शेयर नहीं किया है तो जितना ज़्यादा हो सके अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास दबा कर शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। और उसके साथ साथ अगर आप लोग चैनल पर नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।